आज के समय में इंटरनेट लोगों की जिंदगी का एक बहुत ही जरुरी हिस्सा बन गया है खेल से लेकर पढ़ाई तक और टावल से लेकर दोस्ती निबाने तक हर चीज के लिए लगता है इंटरनेट ये इंटरनेट लोगों को घर बैठे चीजे और करने की भी बड़ी सुविधा देता है अब पास के दुकान से राशन मंगाना हो या किसी दूर के शहर से कोई बड़ा सामान सब कुछ इंटरनेट से हो जाता है अभी के टाइम पर केवर डिलिवरी नहीं, सूपर फास डिलिवरी लोगों की उंगलियों के नीचे है और इस रेस में लीडिंग नाम है अमजॉनिका जो एक छोटी सुई से लेकर डिजाइनर कपड़ों तक सब कुछ घर तक पहुचा रहा है नमस्कार, मेरा नाम है मेधा और आप देख रहे हैं जोश मैनी आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आप अमजॉन से जोड़कर साल के लाखों रुपे कमा सकते हैं समझतो आप गए होंगे कि आज हम बात करेंगे अमजॉन की डिलिवरी प्रेंचाइजी की इसमें कैसे शुरुवात की जा सकती हैं, कितना पैसा इसमें पहले इन्वेस्ट करना पड़ता है यानि स्टार्ट अप इनिशल कॉस्ट, किन किन चीजों की जरुरत आपको पढ़ सकती हैं, कौन से कागस लगेंगे और किन बातों का ध्यान रखना जरुरी हैं, चलिए इन सब पर बात करते हैं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Amazon की डिलिवरी की फ्रेंचाइजी लेने के लिए, आप Amazon की ओफीशल वेबसाइट पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए कोई अलग से सेंडर नहीं है, ना ही इसके लिए कोई फीस लगती है तो कोई फ्रेंचाइजी दिलाने के बहाने आप से पैसे मांगे, तो उस व्यक्ती को दूर से ही नमस्ते कर दें चलिए, आप समझते हैं फ्रेंचाइजी लेने का तरीका Amazon की डिलिवरी सर्विस से बतौर पार्टनर जुडने के लिए आपके पास दो आप्शन्स है नमबर एक, या तो आप बड़ी लेवल पर काम करें, जहां आपके पास कई गाड़ियां और बाइक्स है दूसरा, अगर आपके पास अपना एक वीकल है और आप उसका यूज करके डिलिवरी करना चाहते हैं, तो हम एक एक करके दोनों पर बात करेंगे माने, आप फ्रेंचाइजी भी खूल सकते हैं और अपने स्तर पर डिलिवरी पार्टनर भी बत सकते हैं दोनों ही सिच्वेशन्स में आपको Amazon की ओफीशल वेबसाइट पर जाना होगा डिलिवरी पार्टनर के तोर पर जुडने के लिए Amazon की लोजिस्टिक्स की अपनी अलग वेबसाइट है जिस पर ऑपरचुनिटी का टाब बना हुआ है उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि पूरा प्रोसेस क्या है अगर आपको फ्रेंचाइज ही लेनी है तो क्या करें आए समझते हैं सबसे पहले तो आपको Amazon पर अपना अकाउंट बनाना होगा अगर आप पहले से ही Amazon का इस्तिमाल कर रहे हैं तो आप उसी अकाउंट से लॉग इन कर सकते हैं इसके बाद अप्रोसेस की शुरुवात करने के लिए आपको एक फॉर्म भरना होगा जिसमें आपकी educational history, financial information और काम की history बतानी होगा ये फॉर्म काफी डीटेल में भरना होगा तो 2-3 गंटे का समय लगेगा ये तो लेके चलिए जब आप ये फॉर्म भर कर सम्मिट कर देंगे तब Amazon की टीम आपसे संपर करेंगे अगर उनको आपके शहर में delivery partner service की जरुरत होगी तो वो आपको संपर करेंगे अगर आप किसी खाश शहर में काम करना चाहते हैं तो फॉर्म भरते समय ये जानकारी आप दे सकते हैं फिलहाल Amazon delivery partners के लिए Mumbai, Hyderabad, Delhi NCR, Bangaluru शहरों में sourcing कर रहा है अब सवाल आता है कि Amazon से जुडने के लिए कितना खर्चा लगेगा delivery partner के तौर पर Amazon से जुडने के लिए आपको कोई joining piece नहीं देने हो लेकिन पूरा business setup करने में कुछ basic खर्चा आएगा जो आपके business के size पर depend करेगा ये खर्च 1.5 लाग रुपे से लेकर 5 लाग रुपे तक का हो सकता है खर्च कहां आएगा? जैसे आपको शुरू में delivery, associate हायर करने होगे उनका background चेक करना होगा Amazon की training करनी होगी और उसमें अगर आपका कुछ आने जाने का खर्चा लगेगा तो वो भी उठाना होगा आपके खुद के लिए बाकी business setup के लिए आपको कुछ और services लेनी होगी जैसे office space rent करनी होगी या फिर HR, payroll या फिर tax और accounting तो उसका खर्चा भी आपको उठाना होगा ये सब करके पैसा कितना मिलेगा? अगर आप 20 vans और लगभग 40 bikes के साथ operate करते हैं तो आपका सालाना profit लगभग 19 lakh से लेकर 38 lakhs तक हो सकता है अब आप हिसाब लगा सकते हैं कि आपके पास इसके comparison में कितनी resources हैं और उनसे कितनी कमाई हो सकती है बिजनेस शुरू करनी से पहले किन बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है? सबसे पहली बात ये part time काम नहीं है, full time काम है जो 7 दिन और 24 घंटे चलेगा आपको अपनी team इसी हिसाब से चूज करनी होगी और ये ensure करना है कि आपके पास company द्वारा specify किये गए vehicles हो जिन में आराम से समान का transport किया जा सके vehicle commercially registered होना चाहिए और बहतर ये होगा कि ये vans हो जैसे Tata S, Omni, Maruti, Eco-type इनमें 120 cubic feet से ज़्यादा जगा होनी चाहिए और जो भी local certification इत्यादी ज़रूरी है वो भी इन vehicles में होना चाहिए टू-wheeler भी ऐसे हो जिनका registration, license वगएरा सब कुछ tip-top हो आपको अपने delivery person को uniform देना compulsory नहीं है आपके समय पर Amazon training भी देता है, उनको attend कराना भी आपके लिए compulsory है इस पूरे process को पूरा होने में लगभग 2-6 हफ़े लग सकते हैं मतलब आपकी application जाने के बाद Amazon की तरफ से आपको contact करने जरूरी background चेक करने और सब ही formalities में इतना समय लग सकता है यह जरूरी नहीं है कि आपकी application फिकार ही हो जाएं इसलिए apply करने से पहले देख ले कि कितना commitment इस काम के लिए चाहिए और आप कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं यह तो हुई बात बड़े business की अब बात करते हैं individually यानि अगर आप personally Amazon की delivery service से जुड़ना चाहते हैं vehicle होना चाहिए जिसकी registration हित्यादी सब कुछ पूरा होना चाहिए vehicle कुछ भी हो सकता है bike, four wheeler, auto, driving license होना चाहिए bank account और PAN होना चाहिए आपके पास यह सब है तो आप इस service से जुड़ सकते हैं इसके लिए आपको Amazon की site पर जाकर flex app डाउन्लोड करना होगा इस app को डाउन्लोड करने के बाद इसमें दिखाए गई पूरी जानकारी एक एक करके भरने होगी कुछ documents मांगे जाएंगे आपसे जैसे आपका driving license की photo, आपके vehicle की जानकारी, आपके bank account की जानकारी, आपका pan number, कौन से location में आप delivery करना चाहेंगे, कौन-कौन से दिन करना चाहेंगे, किस दिन payment लेना चाहेंगे, यह सब आपसे पूछा जाएगा आपके application चुनी जाने के बाद, आपको successfully join करा लिया जाएगा और आपको अपने नजदी की hub की जानकारी दे दी जाएगी, जहां से आपको delivery उठानी है और deliver करने वाला address भी आपको दे दिया जाएगा अगर कोई client delivery में payment cash से देता है तो वो भी आपको hub में जमा करना होगा delivery person की कितनी कमाई हो जाते हैं इसमें weekly payment होती है आपके bank account में और आप 120 रुपे से लेकर 140 रुपे घंटा तक कमा सकते हैं यानि महीने के 50,000 रुपे तक आप इससे कमा सकते हैं कैसा लगा आपको ये वीडियो हमें comment section में जरूर बताईए का देखते रहिए जोश मैनी शुक्रिया